नमस्कार दोस्तों, कई मेरे भाई लंबे समय से आर्मी की भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे तो अभी उनके लिए एक नोटिफिकेशन आ चुका है। पच्चीस हज़ार पदों पर आठवीं और दसवीं, बारहवीं पास के लिए भर्ती जो है इंडियन आर्मी ने निकाल दी है। आइए इस वीडियो में पूरा जानेंगे कि, कि क्या एज क्राइटेरिया है इसमें, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है और कितनी फ़ीस रहने वाली है इस बार, और जो है हम रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं और कब से शुरू होंगे रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन वैसे शुरू हो चुके हैं, आइए हम जानते हैं इसका पूरा प्रोसेस क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंडियन आर्मी में जो अग्निवीर भर्ती होने वाली है इस बार, वो बहुत बड़े पदों पर होने वाली है और इसमें जो है नया जो है, अब की जो थोड़ा शुल्क है उस वो ज़्यादा बढ़ा दिया गया है। अब देख सकते हैं आप साढ़े पाँच सौ रुपये शुल्क जो है इसका कर दिया गया है। तो ये बहुत बड़ा फैक्टर है इस बार कि इस बार जो शुल्क है वो साढ़े पाँच सौ रुपये कर दिया गया है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं ये साढ़े पाँच सौ रुपये जो है वो शुल्क रखा गया है। अब हम बात कर लेते हैं अगली आर्मी अग्निवीर भर्ती के लिए आयु सीमा। तो आयु सीमा भी इस बार चौंका देने वाली है। साढ़े सत्रह से लेकर जो है 21 वर्ष तक रखी गई है। वही है ज़्यादा चौंकाने वाली तो नहीं है, लेकिन वही एज सीमा है जो पिछली बार थी। और जो नर्सिंग असिस्टेंट के लिए है वो तो आप जानते ही हैं तेईस वर्ष के लिए रखी गई है, साढ़े सत्रह से तेईस के लिए। इसमें आर्मी अग्निवीर भर्ती के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए? अब देखिए अलग अलग डिपार्टमेंट में अलग अलग जो है वो शैक्षणिक योग्यता है। जैसे कि आप अगर अग्निवीर जनरल ड्यूटी जीडी के लिए फॉर्म भरते हो तो इसमें आपके पैंतालीस प्रतिशत अंक होने चाहिए दसवीं में, और हर विषय में कम से कम तैंतीस परसेंट अंक होना ज़रूरी है। तो ये होता है जीडी के लिए क्राइटेरिया। और उसके बाद आप टेक्निकल में भरना चाहते हो तो इसमें आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और अंग्रेजी विषयों में पचास फीसदी अंगों अंकों से एग्रीगेट के साथ बारहवीं पास होना ज़रूरी है। यानी कि अगर आप टेक्निकल के लिए भरते हो तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स होना आपके लिए ज़रूरी है। और अगर आप क्लर्क के लिए भरते हो तो इसमें कम से कम इसमें कम से कम सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके बारहवीं में होना ज़रूरी है। और उसके साथ आप अंग्रेजी और गणित और अकाउंट्स और बुक कीपिंग में पचास फीसदी अंक होना ज़रूरी है। ट्रेड्समैन के लिए कम से कम दसवीं पास होना ज़रूरी है और जो तैंतीस परसेंट है वो अंक होने ज़रूरी है। और अब हम बात कर लेते हैं आर्मी अग्निवीर भर्ती एग्ज़ाम को लेकर। एग्ज़ाम सौ नंबर की होगी, जिसमें जनरल नॉलेज, जनरल साइंस और जनरल मैथ के पंद्रह नंबर के तीस तीस परसेंट पूछे जाएंगे, जबकि लॉजिकल रीजनिंग के दस नंबर के पाँच परसेंट पूछे जाएंगे। इस तरह सौ नंबर में से सौ नंबर के पचास परसेंट पूछे जाएंगे। इस परीक्षा में एक चौथाई नंबर की नेगेटिव मार्किंग भी होगी। उम्मीदवारों को परीक्षा में पास होने के लिए कम से कम पैंतीस नंबर लाने होंगे, कम से कम पैंतीस नंबर लाने होंगे।
अब हम इसकी बात करते हैं, इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है उसमें। तो इस सिलेक्शन प्रोसेस के लिए आपको सबसे पहले एक रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद फ़िज़िकल होगा, उसके बाद आपका जो है सिर्फ़ क्लर्क में जो है वो टाइपिंग टेस्ट होगा और दूसरों किसी में टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा। क्लर्क में टाइपिंग टेस्ट होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट आ जाएगी। और हम बात कर लेते हैं आवेदन कैसे करना है तो सबसे पहले आपको आवेदन के लिए जो एक साइट होती है आर्मी की वो खुल चुकी है शायद, उसमें एप्लीकेशन अभी लिए जा रहे हैं तो उसमें आप जाकर या फिर आप ई मित्र पर जाकर भी इसका फॉर्म भर सकते हैं। अब अगर आप ये डिमांड करते हैं कि कैसे फॉर्म भरना है तो हम ये भी बताएँगे अपने चैनल पर। तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और ऐसी ही और वैकेंसी रिलेटेड वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। हम ऐसी और वैकेंसी आपके लिए लाएँगे जो कि अंदरूनी वैकेंसी होती है, जिनका आपको पता तक नहीं चलता, लेकिन वो वैकेंसी आगे चली जाती है। हम आपको ऐसी वैकेंसी से मिलाएँगे तो ऐसी वैकेंसी को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।